Hello student, मैं Naresh Kumar maths by Naresh ji sir classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम MSc previous, जिसके अंदर हमारे पास पेपर थर्ड चल रहा है, differential equation and special function. आज इसके अंदर हम यूनिट सेकंड की शुरुआत कर रहे हैं और इसके अंदर हमारे पास लेक्चर 1 है। देखो, इससे पहले हम डिफरेंशियल इक्वेशन की यूनिट फर्स्ट करवा चुके हैं, जिसके अंदर टोटल 17 लेक्चर हैं, ठीक है, और उसका सिलेबस आपको कंप्लीट करवा दिया गया है यूनिट फर्स्ट का। आज देखो हमारे पास है यूनिट सेकंड है। तो यूनिट सेकंड हमारे पास, अगर मैं आपको बेसिक जानकारी बताऊं, लगभग स्टूडेंट्स को पता है, फिर भी अगर कोई नया स्टूडेंट्स डायरेक्ट इस क्लासेस में आया है तो देखो पेपर थर्ड का नाम हमारे पास क्या है, differential equation and special function से, और नाम से ही स्पष्ट है इसके अंदर कितनी बुक्स होने वाली हैं, दो बुक्स होने वाली हैं। पहली बुक है डिफरेंशियल इक्वेशन से और दूसरी वाली बुक है हमारे पास स्पेशल फंक्शन। और देखो जो अपन सिलेबस करेंगे वो जेपीएच की बुक को आधार मान के उस सिलेबस को करने वाले हैं, ठीक है। तो हर बार की तरह इसके अंदर हमारे पास ये सिलेबस कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के लिए है, तो आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर चार यूनिवर्सिटीज़ का नाम दिखाई दे रहा है, शेखावाटी यूनिवर्सिटी और अपने Matsya university Alwar, MSB university Bharatpur और राजस्थान यूनिवर्सिटी जयपुर। अगर आप इससे रिलेटेड हैं या मतलब आपकी कॉलेज इसके अंडर में आती है यूनिवर्सिटीज़ के, तो ये कोर्स आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, ठीक है। दूसरे, ये रेगुलर और प्राइवेट, यानी वो रेगुलर हो या फिर वो नॉन रेगुलर स्टूडेंट हो, दोनों के लिए सिलेबस एक समान है और यूनिवर्सिटी हमारे पास यही रहने वाली है। तो देखो सबसे पहले इस यूनिट सेकंड को हम स्टार्ट करें, तो यूनिट सेकंड को स्टार्ट करने से पहले हम इसका जानेंगे सिलेबस। तो देखो सिलेबस आप इस वक्त स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। यूनिट सेकंड में क्या लिखा, classification of linear partial differential equation of second order, blue pen से टिक कर रखा है। Cauchy problem, method of separation of variable, Laplace wave and diffusion equation से और canonical forms. देखो यहाँ तक ये अंडरलाइन किया हुआ है, यहाँ तक रुक जाओ, एक क्वेश्चन आपको यहाँ कंप्लीट मिल जाएगा। इसके आगे linear homogeneous boundary value problem, eigen values, eigen functions वगैरह अपने को पार्ट सेकंड के अंदर देखने को मिलेंगे। तो जितना मैंने सिलेबस को ब्लू या व्हाइट लाइन से टिक कर रखा है, उतने ही सिलेबस में हमसे एक क्वेश्चन कंप्लीट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप सबसे पहले हेडिंग डालोगे। हेडिंग क्या डालोगे कि पेपर थर्ड चल रहा है हमारे पास, पेपर का नाम क्या है, differential equation and special function से, और इसके अंदर आज हमारे पास यूनिट सेकंड का लेक्चर नंबर 1 है। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे यूनिट सेकंड और इसके अंदर हमारे पास लेक्चर नंबर 1। अब देखो नाम से स्पष्ट है, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशंस की बुक है इसके अंदर आपके पास तीन यूनिट है, unit first, second and third. और जो स्पेशल फंक्शन है इसके अंदर आपके पास दो यूनिट है, यूनिट फोर्थ एंड फिफ्थ। तो आज हमारे पास यूनिट फर्स्ट में कंप्लीट करवा चुका हूँ। यूनिट सेकंड हमारे पास कौन सी बुक से चलेगी, डिफरेंशियल इक्वेशंस एंड स्पेशल से फंक्शन से।
ठीक है, तो आप हेडिंग डालोगे डिफरेंशियल इक्वेशन से एंड स्पेशल से फंक्शन से, और इसकी बुक के ऊपर क्या लिखा हुआ है, वॉल्यूम सेकंड। इसके बुक के ऊपर क्या लिखा हुआ है, वॉल्यूम सेकंड, यानी आप बीएससी सेकंड ईयर के अंदर, बीएससी सेकंड ईयर के अंदर जो पढ़ के आए हैं डिफरेंशियल इक्वेशंस, वो हमारे पास वॉल्यूम फर्स्ट हुआ करते थे, और अब उससे थोड़े से हायर लेवल के क्वेश्चन आ जाएंगे और ये क्या हो जाएगा हमारे पास वॉल्यूम सेकंड। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालोगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन हमारे पास बुक चल रही है, पेपर हमारे पास क्या है, थर्ड है, और यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी, सेकंड। ठीक है, यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी इसके अंदर, सेकंड यूनिट हो जाएगी। तो आप हेडिंग डालेंगे कि ये हमारे पास है पेपर थर्ड है, ठीक है जी, यूनिट इसके अंदर सेकंड है, यूनिट इसके अंदर सेकंड है, यूनिट इसके अंदर क्या है, सेकंड है। अब सिलेबस तो मैंने आपको स्क्रीन के ऊपर चलो दिखा दिया। अब हमारे पास ये सिलेबस जेपीएच की बुक में कहाँ है? यस, ये सिलेबस हमारे पास है जेपीएच की जो बुक है उसके अंदर ये सिलेबस है कहाँ है। तो आप नोट करोगे ये जो यूनिट सेकंड है उसके अंदर दो चैप्टर हैं। यस, यूनिट सेकंड है उसके अंदर दो चैप्टर हैं, नंबर 1 चैप्टर 12, नंबर 1 चैप्टर 12 और नंबर सेकंड चैप्टर 13। नंबर सेकंड हमारे पास है चैप्टर क्या है, 13 है। अब जो चैप्टर 12 इसके अंदर काफ़ी सारी एक्सरसाइज हैं, तो इसके अंदर हमारे पास एक्सरसाइज है 12.4। यस, इसके अंदर एक्सरसाइज कौन सी है, 12.4। और ये जो 12.2 की एक्सरसाइज है ये हमारे पास है यूनिट फर्स्ट के अंदर मैं करवा चुका हूँ मोंगेज मेथड। उम्मीद है इससे पहले आपने वो लेक्चर देख लिए होंगे कि यूनिट फर्स्ट के अंदर हमारे पास क्या है, चैप्टर 12 एक्सरसाइज 12.2 की, उसके अंदर हमारे पास मोंगेज मेथड चलता था। तो आज हमारे पास यूनिट सेकंड के अंदर सिलेबस में क्या जाएगा, चैप्टर 12, जिसके अंदर हमारे पास एक्सरसाइज है 12.4। और ये जो चैप्टर 3 है इसके अंदर हमारे पास एक्सरसाइज है 13.3, इसके अंदर हमारे पास एक्सरसाइज है 13.3। तो आप इन दोनों का ध्यान रखोगे। केवल हमारे पास यूनिट सेकंड में सिलेबस में क्या है, एक तो एक्सरसाइज 12.4 चैप्टर 12 से और एक एक्सरसाइज 13.3 चैप्टर नंबर 13 से। अब जो आपको यूनिट सेकंड का क्वेश्चंस देखने को मिलेगा वो हमारे पास क्वेश्चंस नंबर 3 एंड 4 मिलेगा। देखो यूनिट सेकंड का जो क्वेश्चंस नंबर देखने को मिलेगा वो 3 AB and questions number 4 A and B। Upon questions number 3 करेंगे, ये अपने को मिलेगा एक्सरसाइज 12.4 से, और ये क्वेश्चंस नंबर बी ये मिलेगा हमारे पास एक्सरसाइज 13.3 से। इस यूनिट के अंदर मिक्सिंग होने के चांसेज 0% या 2% के बराबर मान लो।
यानी बहुत ही रेयर केसेस में इसके अंदर मिक्सिंग होती है, इसके अंदर मिक्सिंग नहीं होगी, इसलिए हम इसके फोर्थ नंबर का पार्ट क्वेश्चन नंबर 4 वाला हिस्सा नहीं करेंगे। यूनिट फर्स्ट में मिक्सिंग होती है, इसलिए मैंने उस यूनिट को ही कंप्लीट करवा दिया। तो आपने देखा होगा 17 लेक्चर गए, काफ़ी लंबी यूनिट चली, बट पढ़ने के बाद आपको लगा होगा कि एक्चुअली आपको मज़ा आया होगा लास्ट तक आते आते मोंगेज मेथड सीखते सीखते। ठीक है, तो आज हमारे पास यूनिट जो सेकंड का सिलेबस है उसके अंदर चैप्टर 12 जिसके अंदर एक्सरसाइज 12.4 और चैप्टर 13 इसके अंदर एक्सरसाइज 13.3 है। अब इसके अंदर भी हम टॉपिक कौन कौन से पढ़ेंगे। एक्सरसाइज जो 12.4 है इसके अंदर हम टॉपिक पढ़ेंगे 12.05। इसके अंदर देखो टॉपिक की हेडिंग जब आप जेपीएच की बुक में देखोगे तो टॉपिक है 12.05 जो मैं अभी शुरुआत करूंगा। एक है हमारे पास 12.06 और एक है हमारे पास 12.08। ठीक है, ध्यान देना 12.07 का हमारे पास सिलेबस में नहीं है। उसके आगे 12.08 cauchy problem नाम से दे रखा है जो हमारे पास सिलेबस में है। ठीक है, वो हमारे पास सिलेबस में है। तो ये तो हो गया हमारे पास एक्सरसाइज का। और अगर मैं जेपीएच के बुक की बात करूं तो ये हमारे पास पेज 359 से, अगर मैं जेपीएच की बात करूं तो ये मेरे पास पेज, देखो ये जेपीएच की बुक में मेरे पास पेज 359 टू 375 है, 375 है। तो आपको देखने को आराम से मिल जाएगा ये एक्सरसाइज 12.4। ठीक इसी प्रकार हमारे पास एक्सरसाइज 13.3 में दो टॉपिक हैं। इस वाली एक्सरसाइज जब हम चैप्टर 13 पढ़ेंगे इसके अंदर हमारे पास दो टॉपिक हैं, 13.14 एंड 13.15, 13.14 एंड 13.15। ठीक है, तो ये सबसे पहले आप नोट करोगे कि हमारे पास यूनिट सेकंड में जो हमें एग्जाम में क्वेश्चंस मिलने वाला है वो कौन सा क्वेश्चन मिलेगा, question number 3 A and B। Question number 4 हमें नहीं मिलेगा। यस, क्वेश्चन नंबर 4 आपको एग्जाम में देखने को, या सॉरी मैं जो सिलेबस में करवाऊंगा उसमें नहीं मिलेगा। हम केवल एक्सरसाइज 12.4 और 13.3 करेंगे। तो ये क्वेश्चन की पहचान होगी। ये हमारे पास चैप्टर 12 है एक्सरसाइज में 12.4 और ये चैप्टर 13 का है एक्सरसाइज 13.3। तो अब आप खुद ही बताइए अब हम कौन सा सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं, यूनिट सेकंड। चैप्टर 12 में हम क्या पढ़ेंगे, 12.4, और कौन से टॉपिक से स्टार्ट करूँ मैं, टॉपिक 12.05। ठीक है, तो आप ये आपने नोट कर लिया होगा। अब आप हेडिंग डालो, हमारे पास एक्चुअली यूनिट यहाँ से स्टार्ट होती है। ठीक है भाई, एक्चुअली हमारे पास यूनिट यहाँ से स्टार्ट होगी। तो देखो सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, हमारे पास जेपीएच की बुक के अंदर, क्योंकि साथ साथ बताना जरूरी है कि हम पढ़ कहाँ से रहे हैं। जेपीएच की बुक में पेज 359, जेपीएच की बुक में हमारे पास पेज 359 सबसे पहले एक टॉपिक लिख रखा है canonical form. सबसे पहले हमारे पास हेडिंग डालो आप canonical forms, ठीक है भाई, canonical forms ये हमारे पास एक टॉपिक का नाम है। अब जो टॉपिक है 12.15 या 12.05 है, अब आप उस टॉपिक का नाम लिख सकते हो, ठीक है। तो अब हमारे पास इस टॉपिक 12.05 का नाम क्या हो जाएगा भाई, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस नाम से है। हमारे पास टॉपिक 12.05 क्या है, रिडक्शन ऑफ है या रिड्यूस बोल दो, रिड्यूस या reduction of second order semi linear partial differential equations, semi linear partial differential equation से semi linear partial differentiation से इक्वेशन से to canonical forms, to canonical forms, ठीक है भाई। तो सबसे पहले हमारे पास टॉपिक 12.05 है जिसको हमें बहुत ही बारीकी से सीखना है। तो हेडिंग डालेंगे, यूनिट सेकंड का लेक्चर यहाँ से स्टार्ट है। अब जो मैं आपको बताऊंगा वो सब हमारे पास ही काम का टॉपिक होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले टॉपिक क्या है हमारे पास है, reduction to second order semi linear partial differential से इक्वेशन से टू canonical forms. इस यूनिट को हम शुरुआत करें उससे पहले मैं जो यूनिट फर्स्ट आपको करवा चुका हूँ, यस, क्योंकि अब मैं जो करवाया हूँ उसको रिपीट करना जरूरी है। यूनिट फर्स्ट के अंदर हमारे पास क्या था, एक तो चैप्टर 5 जिसके अंदर रिकाटी इक्वेशन हुआ करती थी, एक चैप्टर नंबर 6 जो टोटल डिफरेंशियल इक्वेशंस नाम से हुआ करता था, और एक चैप्टर 12 है। और इसके अंदर कौन सी एक्सरसाइज होती थी भाई हमारे पास है 12.2। अब बताओ 12.2 का नाम हमारे पास क्या है, मोंगेज मेथड। यस, 12.2 के अंदर जो हमने टॉपिक किया था वो हमारे पास क्या था, मोंगेज मेथड। और मोंगेज मेथड किस प्रकार से होता था भाई, R R plus S S plus T T is equal to V। देखो याद आ रहा होगा ना, साथ साथ पढ़ा हुआ होगा। तो मोंगेज मेथड क्या है, R R plus S S plus T T is equal to V। अब आप जानते हैं कि हमारे पास स्मॉल are क्या होता था उधर, del 2 z by del x square. Small s क्या होता था भाई, del 2 z by del x del y। Small t क्या होता था हमारे पास है, del 2 z by del y square. And capital R S T और वी किसके फंक्शन हुआ करते थे, R S T V किसके फंक्शन हुआ करते थे भाई? X Y Z P and Q के। तो आप बताओ P क्या होती थी हमारे पास वहाँ, del Z by del X, और Q क्या होती थी हमारे पास, del Z by del Y, जिसको हम यूजुअल्स मीनिंग बोला करते थे कि where P Q R S T क्या कहलाएंगे already, del Z by del X, del Z by del Y, del 2 Z by del X square, del 2 Z by del X del Y, del 2 Z by del Y square. ठीक है, तो इस यूनिट सेकंड को स्टार्ट करने से पहले मेरे को केवल यही रिपीट करना था कि देखो भाई स्टूडेंट्स, अपने मोंगेज मेथड के अंदर इस फॉर्म में पढ़ा है R R plus S S plus T T is equal to V। आज हमारे पास टॉपिक क्या है, canonical form से। ऐसे याद रखोगे कि अब हमारे पास जो टॉपिक है इस एक्सरसाइज 12.4 के अंदर वो हमारे पास canonical form है। ठीक है, canonical फॉर्म्स का टॉपिक क्या है हमारे पास, reductions of second order semi linear partial differential equations to canonical form. तो मैं यहाँ एक इक्वेशंस लिखूंगा, वो हमारे पास क्या कहलाएगी, canonical form कहलाएगी। तो उसको हम लिखेंगे R R plus S S plus T T plus F of X Y Z P and Q is equal to 0। Yes, आज हमारे पास हम canonical फॉर्म्स का स्टैंडर्ड इक्वेशंस किस प्रकार से लिखेंगे, जो आपने मोंगेज मेथड लिखा है उसको ही सेम लिखना है। तो सेम मोंगेज मेथड लिख दो, R R plus S S plus T T, और ये जो वी है ये वी भी किसका फंक्शन हुआ करता था, F X Y Z P Q का। तो यहाँ मैंने डायरेक्ट लिख दिया F X Y Z P Q का। ठीक है, तो यहाँ देखो एक खास बात होगी, जो क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज में करेंगे वो हमारे पास पहले वाली यूनिट की तरह भी सारे क्वेश्चंस तो नहीं होंगे, बट कुछ क्वेश्चंस हमारे पास इस एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस मोंगेज मेथड की तरह हो जाएंगे। बट आपकी पहचान क्या रहेगी, ये आपको क्वेश्चंस नंबर 3 में देखने को मिलेगा। देखो आपको पहचान कैसे रखनी है canonical form की, ये अपने क्वेश्चंस नंबर 3A के अंदर देखने को मिलेगा एक्सरसाइज 12.4 से। ठीक है, और अदरवाइज मान लो यूनिट सिस्टम हटा दे तो ये मोंगेज मेथड के अंदर ही मैच हो जाएगा। तो इसलिए आपको थोड़ी सी पहचान याद रखनी है कि हमारे पास canonical form का स्टैंडर्ड इक्वेशंस क्या होता है भाई, R into small r plus S into capital S into small s plus capital T into small t plus F of X Y Z P Q। Yes, छोटे छोटे लिखने हैं पी क्यू और जेड को। तो ये हो जाएगा हमारे पास R R plus S S plus T T plus F X Y Z P Q is equal to 0। और हर बार हम इसे इक्वेशंस नंबर 1 मान के चलेंगे। ठीक है, वेयर अब आप लिख सकते हो वेयर हमारे पास स्मॉल पी क्या है भाई, del Z by del X, याद है ना पिछले वाली यूनिट का। स्मॉल पी क्या हो जाएगा, del Z by del X। बताइए स्मॉल क्यू क्या हो जाएगा हमारे पास है, del Z by del y। R क्या हो जाएगा हमारे पास है, आर क्या हो जाएगा del 2 z by del x square. Small s क्या हो जाएगा हमारे पास है, डेल 2 जेड बटा डेल एक्स डेल वाई लिखो, या फिर आप del 2 z by del y del x लिखो। एंड स्मॉल टी हमारे पास कितना हो जाएगा, del 2 z by del y square. Yes, अब आपका जो क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, क्वेश्चन नंबर 3a वाला पार्ट लिख के, वो क्वेश्चन हमारे पास हमेशा कैसे आएगा, r into r plus s into s plus t into t plus f x y z p q is equal to 0। या आर की जगह आपको क्या दे सकता है, देखो छोटे वाले आर की जगह आपको क्या दे सकता है, del 2 z by del x square plus capital S into small s की जगह क्या दे सकता है, del 2 z by del x del y plus capital T small t की जगह क्या दे सकता है, del 2 z by del y square से plus f of x y z p की जगह मैं क्या लिखूं भाई, del z by del x, और क्यू की जगह मैं क्या लिखूं, del z by del y। तो ये del z by del x और ये del z by del y is equal to 0। यानी इक्वेशंस 1 और इस इक्वेशंस के अंदर हमारे पास कोई फर्क नहीं है, दोनों एक ही बात है। एक तो ये छोटे छोटे आर एस टी के सिंबल में लिख रहा है और दूसरा कभी कभार क्वेश्चन हमको कंप्लीट लिख के देगा और कभी हमारे पास छोटे आर एस टी के अंदर लिख के देगा। तो आप वीडियो को यहीं पॉज करके एक बार अपनी एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस दे रखे हैं, 10 क्वेश्चन है, आप उसको देख सकते हो। कुछ क्वेश्चंस में आपको इस प्रकार से दिया हुआ मिलेगा, कुछ क्वेश्चंस में आपको स्मॉल आर एस टी के अकॉर्डिंग मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास ये डाउट दूर हुआ कि एग्जाम में हमें दिया जाने वाला क्वेश्चन किस फॉर्म में होगा, ये हमारे पास स्टैंडर्ड canonical form से होती है। ठीक है भाई, ये हमारे पास क्या होती है, स्टैंडर्ड canonical form से होती है। अब हम इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, ये हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो मैं आपको कम से कम कंटिन्यूसली 3 लेक्चर्स बताऊंगा। इसके 3 प्रकार के क्वेश्चंस हमारे पास इस एक्सरसाइज में होने वाले हैं। हर बार की तरह जैसे मैंने यूनिट आपको फर्स्ट पढ़ाई है, उसी प्रकार हम सेम मेथड पे चलेंगे, कोई भी स्टेप्स हमारी टूटे नहीं, same method same language change होंगे। तो हमारे पास ये आर एस टी की वैल्यू, कैपिटल RST की वैल्यू ही चेंज होगी। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए, बिल्कुल डिटेल से पढ़ते रहिए, जहाँ समझ में नहीं आ रहा है वहीं पॉज कीजिए, बैक जाइए, दोबारा स्लो मोशन में देखिए। एक बार एक क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लोगे तो मैं खुद मान के नहीं, खुद मेरे को इतना विश्वास है कि आप इजीली आप मेरा मेथड समझ जाओगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ।
और बचे हुए फिर PDF जो नोट्स मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगा वो आपकी हेल्प कर देंगे। ठीक है, तो देखो सबसे पहले एक्सरसाइज होगी, कोई बड़ी बात नहीं है, पहचान जाओगे। सेकेंड यूनिट में आओगे, क्वेश्चन नंबर 3A वाले पार्ट में आओगे। अब हमारे पास क्वेश्चन किस फॉर्म में देखने को मिलेगा, RR plus SS plus TT plus F X Y Z P Q is equal to 0, या फिर मैं ऐसे लिख लेता हूँ एक बार, या फिर हमारे पास किस प्रकार से मिलेगा, R2 del 2z by del x square plus capital S del 2z by del x del y plus T, small t को क्या लिखूंगा मैं, del 2z by del y square plus f of x y z, P की वैल्यू क्या है हमारे पास है del z by del x, and Q की वैल्यू क्या है हमारे पास है del z by del y is equal to 0, is equal to 0। ठीक है, अब देखो हमारे पास मैं एक छोटा सा वर्ड्स बताऊंगा आपको, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। एक तो आता है हमारे पास से इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जिसको हिंदी भाषा में बोलते हैं स्वतंत्र चर। न जाने आपने बीएससी सेकेंड ईयर में कितनी बार नाम सुना था स्वतंत्र चर, लगभग हर यूनिट के अंदर ये चल के आता था। दूसरा हमारे पास है डिपेंडेंट वेरिएबल, जिसको आप आश्रित चर या परतंत्र चर बोला करते थे। यस, जिसको आप आश्रित या परतंत्र चर बोला करते थे। अब मैं आपको बोलूं कि बताओ भाई मेरे पास इस इक्वेशन के अंदर इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन से हैं और डिपेंडेंट वेरिएबल कौन से हैं। ठीक है, तो आप एक बार मन में सोच के रखो क्या हो सकते हैं भाई इसके अंदर। देखो वेरिएबल तो हमारे पास तीन ही है, एक्स है, जेड है और वाई है। देखो कितने चर हैं हमारे पास यहाँ, एक्स है, वाई और जेड है। अब मेरे को ये बताना है इसके अंदर इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन से होते हैं और डिपेंडेंट वेरिएबल कौन से होते हैं। देखो मैं आपको इससे बहुत ही छोटी बात पूछ रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट्स को लगे शायद ये कि मैं क्या बकवास कर रहा हूँ इधर, ये भी नहीं पता कि इंडिपेंडेंट नीचे वाले होते हैं डिपेंडेंट ऊपर वाले होते हैं, बट कुछ स्टूडेंट्स को एक्चुअली नहीं पता, क्योंकि एक दो साल का बीच में गैप लग जाता है, उसके बाद एमएससी करने में बहुत तकलीफ होती है। बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग करके निकलोगे तब जाके आपको एमएससी अच्छे से क्लियर होगी और उसके बाद आपको आगे बहुत बेनिफिट मिलने वाले हैं डेफिनेटली, अगर आप ईमानदारी से मेहनत करके आते हो तो। ओके, तो ध्यान रखना कि हमेशा जो नीचे वाले वेरिएबल्स होते हैं, यानी डिनोमिनेटर, यानी ये अंश या हिंदी में बोलो तो अंश बटा हर या नोमिनेटर बटा डिनोमिनेटर, तो जो हमारे पास वेरिएबल डिनोमिनेटर में होते हैं वो ऑलवेज इंडिपेंडेंट होते हैं, और जो ऊपर होते हैं नोमिनेटर या अंश के अंदर वो हमारे पास डिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं। मतलब आप तो ऐसे याद रखना, जिसको नीचे जो वेरिएबल्स हैं वो हमारे पास क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो नीचे वेरिएबल क्या है, एक तो एक्स है, एक्स आई गए, दूसरा क्या है, वाई है। तो एक्स वाई तो हमारे पास यहाँ क्या बन गए, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और ऊपर कौन है, जेड, जेड और जेड। यहाँ भी चाहे देख लो जेड एंड जेड। तो हमारे पास जेड क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल। अब मैं इस बात पे बहस नहीं करूंगा कि डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की डेफिनेशन क्या होती है, आपको तो शॉर्ट, एकदम शॉर्ट याद रखना है कि नीचे के वेरिएबल्स होते हैं वो ऑलवेज अब क्या होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। अब तो आप ये भी मत बोलना कि नीचे वाले स्वतंत्र होते हैं, इंग्लिश में याद रखोगे क्या होते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं। और इंडिपेंडेंट का मतलब वो उसके ऊपर निर्भर नहीं है, निर्भर नहीं है तो उसकी जगह मान लो जैसे आपकी फैमिली में आपको आप पर कोई जिम्मेदारी नहीं है तो आप चाहे अपने घर से बाहर कहीं भी घूम के आओ, कितने बजे भी घर आओ, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि आपके ऊपर कोई डिपेंड ही नहीं है, आप इंडिपेंडेंट हो। और अगर आपकी जिम्मेदारी है किसी काम की तो आपको टाइम पे आना होगा, उसका मतलब आप क्या हो, डिपेंडेंट हो। तो देखो इंडिपेंडेंट लोग हैं वो जिम्मेदारी से बच सकते हैं, और जिम्मेदारी से जो बच सकते हैं उसकी जगह कोई भी दूसरा व्यक्ति रिप्लेस किया जा सकता है, क्योंकि उसका कोई काम तो है नहीं, तो उसकी जगह AI, BI, CI कुछ भी आ सकता है। तो कुल मिला के हम क्या करेंगे, ये जो नीचे के इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं एक्स और वाई, इसकी जगह बदल के हम कोई दो वेरिएबल्स और ले आएंगे। ठीक है, तो हम यहाँ एक छोटी सी लैंग्वेज लिखेंगे हर बार क्वेश्चन के अंदर। क्या लिखना है आपको, here independent variable. अब मैं लिखूंगा इस बात को, here independent variable, here independent variable कौन कौन से हैं भाई, X and Y. Here independent variable X Y change in xi और एटा, चेंज इन जाई और एटा, then बस। अब रुक जाओ, अब आपके लिए यहीं से यू टर्न हो जाएगी पूरी की पूरी unit second. Yes, unit second के अंदर जब तक कि हमारे पास एक्सरसाइज चलेगी, बार बार हमारे पास क्या आएगी, जाई और ईटा। रुको मैं लिख दूंगा कि जाई और ईटा। अब मैं डीजी के अंदर, यस डिफरेंशियल ज्योमेट्री जो आपका पेपर फोर्थ है उसके अंदर मैं यूनिट फोर्थ के अंदर इनको करवा चुका हूं। इस सिंबल को क्या होते थे भाई, हमने क्या किया वहां एक्स वाई जेड को बदल के किसके अंदर जाने दिया भाई, जाई, ईटा और जीटा। तो आप लिख लो, हालांकि आपका पढ़ा हुआ है। इसको क्या बोलते हैं, जाई, इसको क्या बोलते हैं, जाई, इसको क्या बोलते हैं, ईटा, इसको क्या बोलते हैं, ईटा, और इसको बोलते हैं जीटा।
ZETA zeta, ठीक है। तो वैसे ये सिंबल आपके डीजे में याद है, बट अगर कोई स्टूडेंट्स डायरेक्ट मेरे यही लेक्चर्स देख रहे हैं तो उसकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, ये क्या होता है, जाई, यानी एक्स की जगह हमेशा चेंज करेंगे तो जाई आएगा, वाई की जगह चेंज करेंगे तो ईटा आएगा, और जेड की जगह चेंज करेंगे तो जीटा आएगा। यहाँ हमारे पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल केवल एक्स वाई है, जेड नहीं है। जेड नहीं है तो हम इसे चेंज नहीं करेंगे। तो आप साइड में एक बार ये सिंबल लिख ले ताकि आपके याद आ जाए। और देखो बनाना कैसे है, इसको इस प्रकार से बनाना है, इसको बोलते हैं जाई, इसको बोलते हैं जाई, और इसको हम क्या बोलेंगे, वास्तव में आप ऐसे डायरेक्ट नीचे तक आने तो इसको, पर मेरे से हैबिट है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, इसको बोलते हैं ईटा। इसको क्या बोलते हैं भाई, ईटा। आप इसको साइड में लिखे रहने देना क्योंकि शुरुआत में आओगे यही सिंबल हमारे पास ही चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल किसके अंदर चेंज हो गया, x y change in xi and eta. अब मैं आपको एक बेसिक सी बात, ये कोई समझने वाली बात नहीं है बट ध्यान रखना। अब दो प्रॉब्लम आपको फेस करनी होंगी, एक तो आपको बार बार इसकी प्रैक्टिस करनी होगी जाई की और ईटा की, और दूसरा मेरा भी थोड़ा ध्यान रखना होगा। ये मैं माफ़ी चाहूँगा इस बात के लिए, क्योंकि मैं जाई लिखूंगा, बार बार हमें जाई लिखना होगा तो मैं इस प्रकार से लिखूंगा, क्योंकि अपने को ऐसे भी लिखना होगा del two z by del xi square, del two z by del xi del eta. तो हम बार बार लिखेंगे तो ये मेरा जाई लिखा जाएगा, ऐसे मेरा नीटा लिखा जाएगा, और फिर मेरा जो अक्स है ये भी ऐसे लिखा जाएगा। तो पहला तो चैलेंज ये रहेगा, आप मेरे को एक दो बार अच्छे से लिखते हैं, हालांकि मैं कोशिश करूंगा बिल्कुल धीरे स्लो मोशन में लिखने की, बट आगे चल के मेरे ईटा और अक्स अगर आप एक नज़र से देखोगे टोटल स्क्रीन के ऊपर तो आपको एक जैसे से लगेंगे, ठीक है। ये जाई ज़रूर थोड़ा सा पहचान में आ जाएगा। तो आपको एक तो मेरा ध्यान रखना है लिखने का, और दूसरा आप खुद प्रैक्टिस करोगे, और मैं गारंटी के साथ बता सकता हूँ जब आप ये लिखोगे आपकी बिल्कुल भी इच्छा नहीं होगी इस लेक्चर को आगे देखने की या फिर इसको करने की, क्योंकि ये सिंबल जानबूझ के ऐसे लिए गए हैं और इनका पर्पज़ एक ही है, ताकि आप अच्छे से मैच्योर बन सके, थोड़ा और ज़्यादा अपने आप को स्ट्रांग बना सके, हर परिस्थिति में अपने आप को डाल सके, इसलिए ये सिंबल्स हमारे पास बार बार आएंगे। तो ये एक नॉर्मल सी बात थी, ध्यान रखना जाई का और ईटा का। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, here independent variable x y change in xi and eta. जिस स्टूडेंट्स का मेरे से डीजी फोर्थ पेपर कंप्लीट पढ़ लिया है यूनिट फर्स्ट के अंदर, उसको मेरे हिसाब से यहाँ लिखने में कोई समस्या नहीं आएगी। हो सकता है एक दो लाइन्स में आए, पर आप बार बार रिपीट करेंगे तो कोई दिक्कतें नहीं आने वाली, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जाई में चेंज करेंगे तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, जाई। अब देखो मेरे से ऐसा लिखा गया, तो अब मैं क्या लिखता हूँ, इसको अच्छे से लिखूंगा तो ये कितना जाएगा, xi is equal to x and y. इसको चेंज किया हमें, और ईटा को भी हम किस में चेंज करेंगे, eta into x into y.
ठीक है, अब हमें चेंज करने हैं किसको, जहां जहां हमारे पास x है, देखो जहां जहां हमारे पास x है उसकी जगह हम क्या लिखेंगे, जाई। जहां हमारे पास y है उसकी जगह हम क्या लिखेंगे, ईटा। तो सबसे पहले आ जाओ P के लिए, Q के लिए, फिर R के लिए, फिर S के लिए और फिर T के लिए। ठीक है, उससे पहले मैं एक छोटी सी बात और DG वाले पेपर की रिपीट करना चाहूँगा। उस DG वाले पेपर में मैंने एक नाम लिया था कैपिटल J Jacobian. अगर आपको ठीक ठीक याद हो तो capital J is equal to Jacobian, और जेकोबियन को हमने ऐसे लिखा था del xi eta upon del x and y। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, डीजी के अंदर मैंने ऐसे लिखा था जाई ईटा और zeta upon del x y and z। यहाँ हमारे पास यह आज ईटा वाला सिस्टम नहीं है, तो अपने को केवल इतना लिखना होगा कि डेल जाई ईटा और डेल एक्स एंड वाई। ठीक है, ये कुछ वर्ड्स आएंगे जो आपको अभी थोड़ी देर के लिए समझने हैं, बाकी बाद में क्वेश्चंस में इनका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। बट क्वेश्चन करने से पहले हमें कुछ छोटी छोटी बेसिक्स बातें ताकि हम क्वेश्चंस को आराम से प्ले कर सकें। ओके, इसका मतलब क्या होता है, इसको आप ऐसे लिखोगे, पहले लिखोगे del xi by del x, फिर del xi by del y। पहले इसको क्या लिखोगे भाई, del xi by del x, फिर del xi by del y, फिर del xi by del y, फिर del eta by del x, del eta by del x। ध्यान रखना भाई, मेरा ईटा और एक्स मैच हो सकता है, मैं इस बात की गारंटी नहीं लिख सकता। हाँ, कोशिश करूंगा, मैं इसे लिखूंगा नहीं, बट फिर भी आप थोड़ा सा ध्यान रखना, ये हमारे पास 2 × 2 का डिटर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, इसको याद कैसे रखना है, डेल जाई और ईटा और नीचे एक्स और वाई, तो del xi by del x, del xi by del y, फिर नीचे आ जाएगा del eta by del x और del eta by del y। अब आपको पता है सारणी को कैसे सोल्व करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ जाएगा del xi by del x into del eta by del y, ये इससे मल्टीप्लाई होगा minus del xi by del y minus del xi by del y into del eta del x into में del eta and del x. ठीक है, एक हमें ध्यान रखना है, एक ये वर्ड्स आएगा हमारे पास जैकोबियन, इसको क्या बोलते हैं भाई, जैकोबियन बोलते हैं। और जैकोबियन का सिंबल याद रखना, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेरे से डीजी अब तक ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो उसको खूब अच्छे से पता है कि हम क्यों लेके आए थे, इसलिए हम इसको डीजी वाले पार्ट में समझा चुका हूँ। तो यहाँ आपको डायरेक्ट काम चलाना होगा। ठीक है भाई, तो अब तक का एक बार जितना हुआ उसको स्क्रीन के ऊपर एक नज़र में दौड़ाइए। क्वेश्चन आपको एग्जाम में किस टाइप से मिलेगा, R into R plus S into S plus T into T plus F x y z P Q, या फिर आपको ऐसे लिख के दे सकता है del 2 z by del x square, del 2 z by del x del y, del 2 z by del y square, del z by del x and del z by del y।
अब आपका काम क्या है कि यहाँ नीचे इसके दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होंगे हर बार x and y। हमें इसको चेंज करना है। x की जगह हमारे पास क्या चाहिए आ जाएगा जाई, एंड y की जगह हमारे पास क्या आ जाएगा ईटा। पहली प्रॉब्लम आपको फेस करनी है, बार बार लिखोगे जाई ईटा जाई ईटा तो मैं बताऊं पक जाओगे और आराम से लिख लोगे। पहले खूब गलतियां होंगी अब, और आपने मान लो कोई टॉपिक पूरा याद भी कर लोगे उसके बाद करोगे तो स्टेप्स में काफ़ी सारी गलतियां आएंगी। खुद आप कई बार ईटा को जीटा लिख दोगे, जाई को वाई लिख दोगे, खुद से काफ़ी बार गलती होगी। तो ये आपको केवल और केवल प्रैक्टिस से ही ये समस्या दूर होगी। ठीक है, अब अपने को चेंज करना तो सबसे पहले इसको चेंज करेंगे, यानी यहाँ से एक्स हटाएंगे, यहाँ से वाई हटाएंगे, यहाँ से एक्स, एक्स वाई और वाई। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। फिर आप एक छोटी सी लाइन जैकोबियन की याद रखोगे कि ये हमारे पास जैकोबियन है, ये कभी भी हमारे पास जीरो के बराबर नहीं होता, यानी जैकोबियन हमारे पास कभी भी जीरो नहीं आएगा। आप तो इस बात का ध्यान रखना, मतलब ये वाली वैल्यू कभी जीरो नहीं आ सकती। ठीक है, तो चलो अब हमें सबसे पहले क्या लेके आना है, del z by del x। देखो अब यहाँ हमारे पास कुछ ऑपरेटर्स आएंगे जो बुक्स में देखने पर समझ में नहीं आने वाले, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बुक में इसको डिजाइन किया हुआ है। तो मैं चाहूँगा कि आपको बिल्कुल इजी वे में बताया जाए। ठीक है, देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, z del z by del x को जाई और ईटा के अंदर चेंज करना है। आप तो ऐसे समझ लो कि ये जो हमारे पास जाई है इसको हमें x और y वाले को बदल के जाई और ईटा के अंदर लेके आने हैं। बस ये है अपने पास काम की बात। तो देखो सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, number 1, P is equal to del z by del x। देखो P is equal to del z by del x। क्या मैं del z by del x को ऐसे लिख सकता हूं कि del z by del xi into del xi by del x plus दूसरा क्या चाहिए हमें, ईटा भी तो चाहिए। तो दूसरा हमारे पास कितना आ जाएगा, डेल जेड। देखो ये तो जेड ही रहेगा और ये एक्स रहेगा। गलती से बचने के लिए आप ऐसे लिख लो, देखो गलती से बचने के लिए आप ऐसे लिखो कि del z by del x है तो del z by del x plus del z by del x। एक बार तो ऊपर नीचे क्या लगा दो, जीटा लगाओ, सॉरी जाई लगाओ, और एक बार इसके ऊपर नीचे ईटा लगाओ, एक बार इसके ऊपर नीचे ईटा लगाओ। अब मैं आपको बता दूं ये सिंबल गलत माना जाएगा, आप एग्जाम में ऐसे घुमा के लाओगे, ऐसे देखो ऐसे लाके ऐसे, और ईटा को एंड तक लाके थोड़ा सा इसको टेल लेके आनी है, ठीक है। मेरा ऐसे लिखा जाएगा क्योंकि मेरे को बार बार लिखना और आपका भी थोड़ा कीमती वक्त बच सके, इसलिए मैंने जो बात थी वो एक बार ही बता दिया। तो जब जब हमें del z by del x को चेंज करना होगा तो हम किस प्रकार से चेंज करेंगे, del z by del xi into del xi by del x plus del z by del eta into del eta by del x। अब यहाँ से हमारे पास प्योर क्वेश्चन के अंदर काम में लेने वाला पार्ट है, इसलिए इसको ध्यान से समझ लेना। सेकंड हमें निकालना है क्यू। क्यू का मतलब हमारे पास है del z by del y, तो इसको आप क्या लिखोगे, del z upon del y plus del z upon del y। देखो साथ साथ मेरे लिखो ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, ऐसे नहीं कि कोई ऐसा कैमरे के सामने आराम से मोबाइल स्टैंड के ऊपर रख रखा है और बैठे बैठे ऐसे देख रहा है, ठीक है, ऐसे काम नहीं चलेगा। साथ साथ अपने हाथ चलाओ इस पेपर के अंदर। हाँ, दूसरे वाले पेपर की अलग बात है। तो अब बताओ del z by del y को हमने कैसे लिख दिया, del z by del y और del z by del y। तो इसके ऊपर नीचे हम क्या लगाएंगे, डेल जाई। इसके ऊपर नीचे हम क्या लगाएंगे, डेल जाई, और इधर क्या आ जाएगा, डेल ईटा, इधर क्या आ जाएगा, डेल ईटा, ठीक है। तो ये अक्स है, देखो ये अक्स है, ये ईटा है, आगे चल के मेरे एक जैसे हो जाएंगे इसमें और इसमें कोई फर्क नहीं बता पाओगे, इसलिए पहले मेरा ध्यान रखो और मेरा लिखने के बाद पहले खुद के, मतलब मेरा ध्यान रख के आप अपने नोट्स में लिखो, फिर खुद का ध्यान रखो, तो आपको डबल प्रॉब्लम्स है वो फेस ही करनी होगी, ठीक है। तो एक तो ये हमारे पास आ गया स्मॉल पी निकाल लिया, एक हमने क्या निकाल लिया, स्मॉल क्यू निकाल लिया। अब आगे हमारे पास इसके अंदर स्मॉल are निकालना है। देखो अब इसके अंदर आगे हमारे को क्या निकालना है, स्मॉल are निकालना है। तो चलो अब निकालते हैं हम स्मॉल are. देखो अब हम क्या निकालेंगे इसके अंदर, स्मॉल are. देखो स्मॉल are का मतलब हमारे पास कितना हो गया, del 2 z by del x square. Yes, small r का मतलब हमारे पास क्या हो गया, del 2 z by del x square. क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, डेल बाई डेल एक्स और into del z by del x। अब देखो यहाँ आने के बाद ध्यान देना, अब ये वाली स्टेप्स आपके एक्चुअली समझ में नहीं आएगी अगर आप एक दो सेकंड भी इधर उधर हो गए तो। देखो हमारे को आर निकालना है, फिर मैं एस निकालूंगा और फिर मैं टी निकालूंगा, और एक ही स्टेप्स में फिर मैं डायरेक्ट बताऊंगा, फिर क्वेश्चंस में भी हम इसको डायरेक्टली वो करेंगे, काम में लेने वाले हैं। तो क्या मैं इस आर को ऐसे लिख सकता हूँ, del by del x into del z by del x। अब देखो ऊपर जो मेरा पी लिखा हुआ है, देखो ऊपर मेरे जो पी लिखा हुआ है, क्या मैं इस पी को ऐसे लिख सकता हूं कि del xi by del x। देखो ऊपर मेरे पास ये जो पी लिखा हुआ है, अब देखो ध्यान से देखना, या पी की बजाय ऐसे करो कि ऊपर जो del z by del x लिखा हुआ है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि पहले इसको लिख लूं del xi by del x, फिर मैं इसको ऐसे लिखूं डेल जेड बटा डेल जाई।
मैं मानूंगा कि जाई डाई जाई ईटा ऐसे बोलने में आपको काफ़ी दिक्कत होगी, बट आपको प्रैक्टिस से ही ये प्रॉब्लम से दूर करनी होगी। यस यस, देखो क्या हम इस del z by del x को ऐसे लिख सकते हैं कि देखो इसको पहले लिख लिया, इसको इधर लिख लिया, प्लस इस del eta by del x को पहले लिख लिया और del z by del eta को बाद में लिख लिया। क्या मैं इसके अंदर से जेड कॉमन ले सकता हूं? देखो क्या मैं इसके अंदर से जेड कॉमन ले सकता हूं, तो ये ऐसे हो जाएगा क्या, del z by del x और del by del xi plus del eta by del x into del by del eta. Yes, और इधर कॉमन क्या आ गया, जेड आ गया, और इधर भी हमारे पास कॉमन कौन आ गया, एक प्रकार से जेड। यानी क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो, यानी हमारे पास एक ऑपरेटर बन गया del by del x. Yes, इसको हम क्या बोलते हैं, एक ऑपरेटर बोलेंगे। एक हमारे पास ऑपरेटर बन गया डेल बाई डेल एक्स। किस प्रकार से बन गया भाई ये operator, del z by del x into में del by del xi plus del eta by del x into में डेल बाई डेल ईटा। ठीक है भाई, मतलब दोनों साइड से आप एक बार एक प्रकार से जेड को कैंसिल कर दो, तो ये मेरे पास ऑपरेटर बन गया del by del x del xi by del x into del by del xi plus del eta by del x into del by del eta. बहुत ही काम की चीज़ है, इसे समझ लो। ये लेक्चर काफ़ी लंबा जाएगा तो मैं इसे जाने दूंगा, ठीक है, क्योंकि एक ही लेक्चर में समझाएंगे, चाहे घंटा लगे चाहे हमें सवा घंटा लगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो देखो ये आ गया डेल बाई डेल एक्स, समझ गए ना इतना कहने का मतलब। अब ये मेरे पास जो डेल बाई डेल एक्स है इसको मैं नाम दे देता हूँ इक्वेशंस नंबर 1। इसको मैं एक बार क्या नाम दे देता हूँ, चलो इक्वेशन 1 आपका दिया हुआ है, इसको हम एक बार नॉर्मली मान लेते हैं, इक्वेशन से 2 मान लेते हैं। अब तक आप लिखते हुए आ रहे हैं तो इक्वेशन 1 के बाद आप 2 को लिखिए। तो क्या मैं इस डेल बाई डेल एक्स की जगह ये रख सकता हूँ? देखो क्या मैं डेल बाई डेल एक्स की जगह ये रख सकता हूँ? इक्वेशन मत नाम दो भाई, क्योंकि इसको नाम देंगे तो फिर इसको भी हमें नाम देना पड़ेगा। आप एक बार नॉर्मल वैसे समझो, एमएससी के स्टूडेंट हो, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि del 2 z by del x square, del 2 z by del x square is equal to del by del x, यानी इस डेल बाई डेल एक्स की जगह मैं ये लिखूं तो ये कितना बचेगा मेरे पास है डेल जाई। अब देखो एक बार रुको, स्टॉप और पेन, अपनी कॉपी और पेन को एक बार रोको, लिखो मत, क्योंकि मैं यहाँ पहले लिखूंगा फिर मैं रफ करूंगा फिर मैं दोबारा लिखूंगा, तब आपको लिखना है, ठीक है। ध्यान आ गया, वरना तो मैं बाद में बोलता कि देखो भाई अब करो। तो स्टॉप हो जाओ, ध्यान से देखो एक बार केवल। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ del xi by del x Into del by del xi. अब देखते देखते धीरे धीरे देखोगे ना तो ये जाई लास्ट में ऐसे बन जाएगा, एक प्रकार से एप्सला बन जाएगा। पर ध्यान रखना ये वास्तव में कैसे है, ऐसे, ठीक है। और ये ईटा वाला कैसे है वास्तव में, ऐसे। आप ऐसे लिख देना चाहो तो, पर ध्यान रखना दूसरी तीसरी लाइन के अंदर ना घुस जाए, वरना पेजेस बहुत ज़्यादा भर जाएंगे, वो भी आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो ये क्या आएगा, plus del eta by del x, और साथ साथ बोलो भाई इसे, चुपचाप ना लिखना, कभी इसको जाई बोलो कभी इसको ईटा बोलो, डेल एक्स और इनटू में डेल बाई डेल ईटा। कहने का मतलब ये जो डेल बाई डेल एक्स है इसकी जगह मैंने ये लिख लिया del xi by del x into del by del xi plus del eta by del x into del by del eta. ये लो डॉट लगा हुआ है del z by del x, dot अभी तो लिखना नहीं है भाई आपको, del z by del x, तो ये देखो ये रहा del z by del x, चलो लिखो इसे। तो ये कितना हो जाएगा del z by del xi और del xi by del x plus del z by del eta into del eta by del x. मतलब ये हमारे पास ऑपरेटर है, ये इसके ऊपर हमें अप्लाई करना है। अब देखो चार स्टेप हो गई, 1 2 3 4। अब आपको क्या करना है, इस पहली स्टेप को इधर लेके आना है, फिर पहली स्टेप सेकंड इसके साथ, फिर ये सेकंड फर्स्ट के साथ, ये सेकंड इस सेकंड के साथ। पता है ना भाई ऐसे होगा एक प्रकार से। ऐसे देखो ए बी सी और डी, ए का सी के साथ प्लस ए का डी के साथ, बी का सी के साथ प्लस ए बी का डी के साथ। पर बात वो नहीं है, बात जैसे जैसे आप लिखोगे स्टेप्स बढ़ती जाएगी और यहाँ से लेके वहां तक, और बाद में भी लाइन पूरी नहीं होगी। तो इसको देखो हम क्या कैसे कैसे करते हैं। पहले आप इसको ऐसे लिखोगे del xi by del x into del by del xi। देखो इसको मैं थोपता हूँ इसके ऊपर, आप ऐसे देख लो ए का सी के साथ है डेल जाई और del xi by del x plus ऐसे ही सेकंड आएगा, ऐसे ही थर्ड आएगा और ऐसे ही फोर्थ आएगा। एक तो ये समझो। फिर देखो ये del xi by del x है, ये तो बाहर आ गया, इससे तो कोई दिक्कत नहीं। अब ये इसके ऊपर अप्लाई है, तो अब इसका अवकलन करेंगे तो इसको u into we मान के चलेंगे ना कि पहले को छोड़ दो, पहले को छोड़ दो दूसरे का अवकलन, पहले को छोड़ दो दूसरे का अवकलन, प्लस दूसरे को छोड़ दो और पहले का अवकलन, प्लस दूसरे को छोड़ दो और पहले का अवकलन। तो इस एक स्टेप से फिर से दो, फिर 1 2 3 4 ये थी, 2 4 6 8 ये हो जाएगी। अब एक कितनी जगह रख रही है तो देखो 8 तक कितनी जगह रोकेगी। तो हालांकि होगा उतना ही लंबा, बट हम इसको थोड़ा सा इजी लैंग्वेज के अंदर लेंगे। एक तो ये स्टेप, फिर अगर आपका अक्स की जगह भूल से जीटा हो गया तो फिर मैं बता रहा हूँ घूमते रहना, ये टॉपिक आपसे पूरा नहीं होगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। और मैं ये इस बात की भी 100% गारंटी दे सकता हूँ कि कम से कम आपसे 2 से 3 बार मेरे लिखे हुए सही सही लिखने में भी आप गलत उतार लोगे, खुद से चेक कर लेना, बाद में आप चाहो तो कमेंट कर सकते हो कि यस सर हमसे इसके अंदर गलती हुई है। लिखा हुआ होगा आपके सामने स्क्रीन के ऊपर, फिर भी आपके जाई की जगह ईटा आ जाएगा या इस अक्ष की जगह से ईटा बन जाएगा, कम से कम 2 से 3 बार। ऐसा शायद ही कोई स्टूडेंट हो जो देख के ऐसा कैसा लिख ले, क्योंकि ये चीज़ ही ऐसी है, ये ऑपरेटर्स हैं जाई ईटा, इसको जानबूझ के ऐसा बनाया गया है ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस करो और आपको एक जगह बैठने की या लिखने की क्षमता, मैं तो ऐसे बोलूँगा कि जैसे यहाँ आप आए भगवान आपको लिखने की क्षमता प्रदान करे और उस वक्त आपको बिल्कुल रिलैक्स होके इस क्वेश्चन को करना है। थोड़ी सी जल्दीबाजी आपको ऐसी जगह ले जाएगी, मार्क्स तो कटेंगे ही कटेंगे, प्लस आगे का पेपर भी खराब होगा, यूनिट थर्ड फोर्थ फिफ्थ वगैरह करोगे तो, ठीक है। अब देखो मैं क्या करता हूँ, इस आपको इस मेथड से नहीं करना है। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, आपको करना तो स्टेप्स तो हमारे पास इतनी ही होंगी, बट हम इसको थोड़ी सी इजी लैंग्वेज के अंदर करेंगे। तो आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ आ जाओ डेल बाई डेल एक्स के अंदर, तो आप इसको दो बार तोड़ दो, आपको एक साथ ही दोनों बातें नहीं रखनी है, आपको दो बार 2 टाइम्स इसको करेंगे। कैसे कि यहाँ तक आ गए del 2 z by del x square तक। अब मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या कि डेल बाई डेल एक्स को तो आप छोड़ दो, डेल बाई डेल एक्स को तो आप छोड़ दो, आप इस पहले del z by del x को लिख लो, पहले आप इस del z by del x को लिखो, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास है del z by del xi, del xi by del x plus del z by del eta और del eta by del x. आराम से बैठ जाओ, घंटा सवा घंटा डेढ़ घंटा जितना भी इसके अंदर लगता है जाने दो, ठीक है। काम की बातें सीखेंगे। मतलब आपको क्या करना है, यानी कि इसको पहले छोड़ो, इसको पहले लिख लो del z by del x को, यहां से लिख लिया। अब देखो एक बार इसको इसके साथ ले लो और एक बार इसको इसके साथ ले लो, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा del by del x del z by del xi into del xi by del x, ठीक है। एक बार ये इसके साथ आ गया, प्लस एक बार ये इसके साथ आ जाएगा del by del x del z by del eta और del eta by del x. समझ गए भाई? आपको इसको एक बार स्टॉप कर लेना है, पहले अंदर वाला लिखोगे, अब ये इसके साथ अप्लाई करो प्लस इसके साथ ही अप्लाई करो। अब आप इसका u into v, u into v लगाओ, ओके। तो u into we लगाएंगे तो इसके अंदर देखो पहले को छोड़ दो, पहले को छोड़ दो दूसरे का डिफरेंशिएशन, तो देखो सेम आ गया ना नीचे वेरिएबल, तो ये कितना हो जाएगा, पहले को छोड़ दो दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरे को छोड़ दो, हाँ ध्यान से, प्लस दूसरे को छोड़ दो पहले का डिफरेंशिएशन, पहले का डिफरेंशिएशन। अब आप इसको डेल टू जेड बटा डेल एक्स डेल जाई मत कर देना क्योंकि ऑपरेटर्स क्या हैं, अलग अलग हैं। तो अब आप इसको क्या लिखोगे, सेकंड को छोड़ दो और पहले का डिफरेंशिएशन से del by del x del z by del xi, same होते तो आप लिख सकते थे। एक बात क्लियर, आ जाओ। ठीक इसी प्रकार इसके अंदर क्या बचेगा, पहले को छोड़ दो u into we करो, पहले को छोड़ो del z by del eta को, सेकंड का डिफरेंशिएशन, तो देखो सेम वेरिएबल आ गए x, तो ये कितना हो जाएगा del two eta by del x square, पहले को छोड़ो सेकंड का differentiation plus del eta by del x को छोड़ो। अब नीटा ईटा मत बोलना, ध्यान से ईटा ही बोलना, del eta by del x को छोड़ दो, पहले का डिफरेंशिएशन देखो अलग अलग आ गए, तो del by del x, del by del x और del z by del eta, del z by del eta. तो मतलब आपके पास स्टेप्स तो वही आनी है, बट इससे क्या कि आपको थोड़ी सी राहत मिल जाएगी। पहले इसका इसके साथ अंदर वाला लिखना है, दो जगह बांटो, u into we लगाओ। अब क्या है अपने पास, एक तो ये स्टेप्स ऐसी की ऐसी रह जाएगी और एक हमारे पास ये स्टेप्स ही ऐसी की ऐसी रह जाएगी। केवल टू स्टेप्स में हम के अंदर हमको इस ऑपरेटर को काम में लेना है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब मेरे को व्हाइट बोर्ड पे काफ़ी ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत होगी, इसलिए आप इसको साथ साथ लिख लो, लिखना स्टार्ट कर देना यहाँ से, कहीं आप इसको पेन को और कॉपी को छोड़ के ना बैठो। अब यहाँ से लिखो भाई इसको, ठीक है, तो आप बैक करके लिख सकते हो। ऑनलाइन क्लासेस के यही फायदे हैं। अब देखो हमारे पास आगे क्या करना है इसके अंदर। अब देखो यहाँ तक हो गया, यहाँ तक मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब मैं इस स्टेप्स को यहाँ लिखता हूँ, तो ये हमारे पास किसके बराबर चल रहा है, आर के बराबर। ये हमारे पास है आर के बराबर चल रहा है, या डेल टू जेड बटा डेल एक्स स्क्वायर के बराबर चल रहा है। देखो इन दो स्टेप्स ये लास्ट तक ऐसी की ऐसी आएंगी भाई, कॉमन कर लो इस स्टेप्स को। कौन कौन सी स्टेप है, del z by del xi into del two xi by del x square, x square plus इसको नहीं, एक इसको फिक्स करो, plus del z by del eta, plus del z by del eta into के अंदर del two eta into के अंदर del two eta by del x square, del x square. मतलब ये स्टेप्स ऐसे कैसे लिख ली, ये स्टेप ऐसे कैसे लिख ली, इसे हम लास्ट तक ऐसा का ऐसा सेम टू सेम आने देंगे। अब देखो plus del xi by del x, इसको सीरीज में लिखना भाई, ऐसे ऐसे घुमा मत देना, जो जहां लग रहा है उसको वहीं लिखना। प्लस ये क्या है, del xi by del x, ये क्या है भाई हमारे पास है del xi by del x, multiply में है कौन, डेल बाई डेल एक्स। अब आप इस ऑपरेटर को काम में लो, या अब आप इस ऑपरेटर को काम में लो, तो ये कितना है ऑपरेटर हमारे पास है del xi by del x, del by del xi plus del eta by del x into del by del eta. और ध्यान रखना ये एक्स है, ये ईटा है, ये जाई है। अगर फिर से गड़बड़ हो जाएगी तो आप उसके अंदर फिर वीडियो को पीछे तक देखोगे और मैं बता रहा हूँ काफ़ी तकलीफ होगी, इसलिए आराम से लिखते आओ इसको। एक बार छोटी सी बात है, फिर हम क्वेश्चन में बार बार लिखेंगे तो हमें एकदम मैं याद करने का तरीका बता दूंगा, टेंशन मत लो, एक बार सीखो पहले कोई चीज़ कैसे आती है। तो देखो यहाँ del xi by del x को छोड़ दिया, डेल बाई डेल एक्स की जगह मैंने क्या लगा लिया, ऑपरेटर। देखो डेल बाई डेल एक्स की जगह क्या लगा लिया, ऑपरेटर। और ऑपरेटर किसके ऊपर लगेगा भाई हमारे पास, del z by del xi। Operator हमारे पास किसके ऊपर लगेगा, del z by del, yes. Plus ये हमने इधर लिख लिया, plus del eta by del x इसके अंदर भी छोड़ो, plus del eta by del x, फिर से क्या आ गया, del by del x। Del by del x का मतलब मेरे पास क्या आ गया, ऑपरेटर, मतलब del xi by del x, del by del xi plus del eta by del x और डेल बाई डेल ईटा। देखो del eta by del x को छोड़ दिया, इस डेल बाई डेल एक्स की जगह हमने इस ऑपरेटर को काम में ले लिया, हमने इस ऑपरेटर को काम में ले लिया। अब इसके इनटू में क्या है, del z by del eta, इसके इनटू में क्या है, del z by del eta. Okay चलो अब इधर आ जाओ, ये दो स्टेप्स हमारे पास लास्ट तक ऐसी की ऐसी रहेंगी। यस, ये two steps are common from last step. आ जाओ लिखो इसको, अब आर हटा दो, मैं इसको ऐसे लिखना चाहूँगा कि del two z by del x square लिखो तो ठीक है, लिख दो आर बराबर। इस स्टेप को मैं थोड़ा सा साइज में छोटा लिख देता हूँ क्योंकि आपको पता है अब ये कॉमन चलेगी लास्ट तक, तो अपने पास व्हाइट बोर्ड पे थोड़ा सफिशिएंट स्पेस रह जाए। ठीक है, देखा होगा ना मेरी कितनी खतरनाक अंग्रेजी है, कभी थोड़ा सा और सफिशिएंट। इंग्लिश पे फोकस नहीं, टारगेट पे फोकस करो। इंग्लिश सीखने के लिए काफ़ी सारे चैनल हैं भाई, ओके, यहाँ तक प्लस। अब आ जाओ काम की बात के ऊपर। देखो ये तो ऐसा कैसा रहेगा, अब ये जो del z by del xi है ये इधर आएगा और ये इसके साथ आएगा, मतलब ये del xi by del x तो मेरे पास क्या है, ऐसा का ऐसा। देखो पहले तो आराम से करो आप इसको, कोई तकलीफ मत आने दो, ये तो डॉट में है। अब देखो ये ऐसा का ऐसा इसके साथ अप्लाई होगा, या ऐसे समझ लो ये वाला इधर आएगा तो इधर आएगा, तो देखो ये तो परेशान नहीं करेगा क्योंकि ये तो ऑलरेडी पूरा है, बट ये क्या है डेल वाई डेल जाई, इधर से कौन आ रहा है del z by del xi, तो ये कितना हो जाएगा भाई del two z by del xi square. ध्यान से समझो, ये इधर आएगा इसके साथ ही, तो ये तो ऐसा कैसा, तो ये del two z by same आ गए डेल जाई स्क्वायर प्लस, देखो ये ऑपरेटर नहीं है ये टोटल है, तो इसको तो लिखो ऐसा कैसा del eta by del x into, अब बताओ ये किसके साथ अप्लाई होगा, इसके साथ है। तो आप ऐसे मत सोचना कि ये सेम नहीं है, ये सेम है भाई, क्योंकि जाई और ईटा के अंदर चेंज किया हमने उसके अंदर, हाँ एक्स और जाई सेम नहीं है, वाई और ईटा सेम नहीं है, क्योंकि एक्स वाई कंप्लीटली चेंज होने चाहिए। तो ये कितना हो जाएगा डेल टू जेड और del eta del xi, del two z del eta, मतलब ये आ गया ऐसा कैसा इसके साथ। ओके, और ये पूरे के बाहर है, देखो इसकी तो चर्चा ही नहीं है, ये तो डॉट लगा लो, अगर आप डॉट नहीं लगाओगे तो बिलीव मी बहुत बड़े कंफ्यूजन की स्थिति में आ जाओगे, इसलिए डॉट प्रोडक्ट का काम करेगी, आप गुणा का वाला साइन लगाते चलो ताकि आपकी स्टेप्स सेपरेट सेपरेट रहे। ठीक है, बताओ क्या ये पूरी हो गई लाइंस? नहीं, अब ये और बची है। इसी प्रकार इसको लिखो तो ये कितनी आ जाएगी del eta by del x, अब ये कितने आ जाएगी del xi by del x को छोड़ो, del xi by del x को छोड़ो, ये किसके साथ रिपीट होगा भाई del z by del eta इसके साथ, तो ये कितना हो जाएगा डेल टू जेड और डेल जाई डेल ईटा, देखो ये आ जाएगा इसके साथ, प्लस इसको छोड़ो, प्लस इसको छोड़ो, ये आ जाएगा इसके साथ, तो नीचे क्या ऊपर क्या हो जाएगा डेल टू जेड और नीचे आ जाएगा ईटा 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 का square, yes eta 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 का स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है क्या करना है, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई, प्लस ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और प्लस ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। तो ऐसे करके आपको इन स्टेप्स से बाहर आना है और ध्यान से, ये डेल है, ये एक्स स्क्वायर है, ये स्टेप हमारे पास कॉमन रहेंगी, xi del two xi by del x square. आप ऐसे करके मत लिखना, साथ साथ लिखते हो ताकि आपकी बहुत बढ़िया प्रैक्टिस हो। ठीक है भाई, देखो मैं ही लिख रहा हूँ और मैं मेरे लोभ के लिए ही लिख रहा हूँ ताकि आपको पहले ही इस मेरे इस लेक्चर के साथ साथ ही समझ में आ जाए। पता नहीं आप आजकल बहुत बिजी रहते हो, आप पढ़ो या ना पढ़ो बाद का कोई भरोसा नहीं है। जो चीज़ तुरंत प्रभाव से समझ में आती है वही अच्छा होता है। प्लस इसको इससे मल्टीप्लाई कर दे भाई, तो ये कितने हो गए, सेम हो गए क्या, तो ये कितना बचेगा, del z by del x का होल स्क्वायर। इसको ऐसे मत कर देना कि देखो भाई ये ऐसे हो गया मूर्खों की तरह, है ना। हाँ ये नहीं होता तो ऐसे ही होता ना, बट ये इसके साथ क्या है, मल्टीप्लाई है, ध्यान रखना इस चीज़ का। और इनटू में इसके क्या है, del two z by del xi square. अब ये इसके साथ भी होगा तो ये कितना जाएगा, del xi by del x into del eta by del x, और एक्स को ईटा को मिलने मत देना, इंटू में डेल टू जेड, इंटू में del two z del eta del xi, ये इसके साथ और ये इसके साथ, ठीक उसी प्रकार प्लस ये इसके साथ, plus del eta by del x del xi by del x del eta by del x del xi by del x, into में ऐसा कैसा, इंटू में del two z by del xi del eta, और ये eta by x eta by x eta by x का होल स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा, del eta by del x का होल स्क्वायर और इंटू में del two z by del eta square, two z by eta square. तो ये हमारे पास एक्चुअली किसकी वैल्यू आ गई, स्मॉल are के बराबर या del two z by del x square के बराबर, और ये हमारे पास एक्चुअली फाइनल वैल्यू है। ठीक है, अब इस फाइनल वैल्यू को हम एडजस्ट करके लिखेंगे किस प्रकार, आप देखिए इधर तक। अब मैं जो काम की बातें हैं वही रहने देता हूँ, ये आपने साथ साथ लिख लिए होंगे ऐसा मैं मान के चलूँगा, और अगर आपने साथ साथ नहीं लिखे हैं तो मेरे को लगता नहीं कि आप एक्चुअली MSc करने वाले हो। ठीक है भाई, अब देखो हमारे पास r की वैल्यू कितनी आ जाएगी। अब देखो हमें निकालनी है इसके अंदर r की वैल्यू, यानी हमें इसे ही क्या करना है, रीअरेंज करना है। कुछ स्टेप्स को हम पहले लिखेंगे, कुछ स्टेप्स को हमें बाद में लिखेंगे। तो सबसे पहले आप इस स्टेप्स को लिखिए, यानी आप हमेशा क्या लिखोगे, del two z by del x square is equal to del xi by del x का होल स्क्वायर इंटू में del two z into del two z by del xi square, एक स्टेप्स आ गई। प्लस ये देखो क्या ये दोनों एक समान हैं, del xi by del x del eta by del x, del xi by del x del eta by del x, और ये आपको पता ही है ईटा अक्स लिखो या अक्स ईटा, सॉरी जाई ईटा लिखो या ईटा जाई लिखो, क्योंकि आपका बीएससी फर्स्ट ईयर के अंदर आपको खूब अच्छे से पढ़ा हुआ है कि del two z by del x del y is equal to del two z by del y del x, पढ़ा हुआ था ना। अगर कोई फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहा है, सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहा है, उसको पता है बीएससी फर्स्ट ईयर के अंदर कैलकुलस की बुक थी कलन, उसके अंदर जेपीएस की बुक की बात करूंगा भाई मैं हमेशा, क्योंकि जेपीएस की बुक एक्चुअली बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट दे रखे हैं। चैप्टर 5 है और चैप्टर 5 का नाम वहाँ पार्शियल डिफरेंशिएशन होता था, और हमारे पास इस टॉपिक का नाम भी कहीं ना कहीं क्या है, आपने देखा होगा ना, semi linear partial differentiation है, इक्वेशन ऑफ है सेकंड ऑर्डर। ओके, तो कहने का मतलब ये दोनों स्टेप्स मेरे पास क्या बच गई, बिल्कुल बिल्कुल एक समान हो गई, तो दोनों जुड़ के क्या हो जाएंगी, दो हो जाएंगी। तो ये हो जाएगा 2 प्लस ये क्या हो जाएगा हमारे पास 2 del xi by del x del xi by del x into del eta by del x into eta by del x into में क्या है इनके दोनों में ही del two z by eta zeta eta xi लिखो या जाई ईटा लिखो, तो मैं एक बार जाई ईटा लिख लेता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इन दोनों से। प्लस इसको लिखो, plus del eta by del x का whole square into del two z by del eta square into del z by del eta square. अब ये जो बची हुई दो स्टेप्स हैं आप इनको लिख दो। तो ये दो स्टेप्स हमारे पास क्या बच रही हैं, मैंने यहाँ से इसको रफ कर दिया है। प्लस ये हमारे पास दो स्टेप क्या है, del two xi by del x square into del z by del xi into del z by del xi plus del two eta by del square से del two eta by del x square से into del z by del eta into del z by del eta. और ये हमारे पास कैमरे के अंदर कंप्लीट कंप्लीट दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगर मैं इधर लिखने की इसको कोशिश करता हूँ तो मैं एक बार चेक करता हूँ ताकि हम कुछ स्टेप्स इसके अंदर बचा सकें। ठीक है, तो यहाँ तक भी हमारे पास ये आराम से दिखाई दे रहा है।
तो मैं यहाँ से एक बार इसे रब कर देता हूँ, समझ गए भाई। ये हमें वैल्यू निकालनी है del two z by del x square की। हमने ऑपरेटर का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया है, एक भी स्टेप्स में हम फंसे नहीं। अदरवाइज आप चारों पहले लिख दोगे, उसके बाद आप खुद करके देख लेना और हो जाए तो बता देना, हो जाएगा वैसे, बट प्रैक्टिस वगैरह नहीं होगा। तो ये मैंने मेरी तरफ से थोड़ा सा इजी सा तरीका बताया है, तो थोड़ा बुक से हटके हो गया ताकि आप इसे अच्छे से याद रख सको। अब देखो एक तो ये हो गया, धीरे धीरे हम इसे याद करेंगे। एक बार तो हम इसको देख के काम में लेंगे कि ये भाई हमारे पास del z by del x है, ये हमारे पास del z by del y है, ये हमारे पास del two z by del x square है। इसी प्रकार हम एस निकालेंगे, इसी प्रकार हम क्या निकालेंगे भाई, एस निकालेंगे, del two z by del x del y, और उसी प्रकार हम आर एस टी निकालेंगे। लास्ट में हम क्या निकालेंगे भाई, टी निकालेंगे, del two z by del y square. ठीक है, अब देखो आपने क्या निकाल लिया, del two z by del x square, हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। और ये क्या था हमारे पास, del z by del x। देखो अब छोटी सी एक चीज़ का ध्यान दो, जब ये del z by del x है तो यहाँ एक्स है और ये एक्स है, और ये अगर del z by del y है तो यहाँ वाई है और यहाँ वाई है, यानी कुछ भी फर्क नहीं है इसके अंदर। अगर मैं एक्स की जगह इसके अंदर वाई रखूं तो मेरे पास यही आ रहा है क्या? इसका मतलब अगर मैं इस एक्स की जगह वाई रखूं, देखो इस एक्स की जगह मैं क्या रखूं, वाई, तो इस एक्स की जगह भी क्या आ जाएगा भाई हमारे पास है वाई। देखो इस एक्स की जगह भी हमारे पास क्या आ जाएगा, वाई, इंटू में डेल टू जेड चेंज नहीं होगा और जाई है ये भी चेंज नहीं होगा, बस एक्स की जगह अपने को क्या रखना है, वाई रखना है। तो ये क्या बचेगा, plus two del xi by del x। ध्यान दो केवल एक्स की जगह वाई, ईटा और जाई चेंज नहीं होंगे। और ये डेल ईटा बाई डेल, अभी देखो एक्स मत समझ लेना इसको, मैं बता रहा हूँ आप देख के भी गलत उतारोगे, ऐसा मुझे आप पर विश्वास है। तो एक्स की जगह वाई इंटू में, क्योंकि गलतियां होंगी, आप भगवान नहीं हो कि आप गलतियां नहीं करो। और कोई स्टूडेंट ऐसा जो एक बार भी गलती नहीं करे वो भी कमेंट करना भाई, मैं उससे कुछ प्रेरणा लूँगा, क्योंकि मेरे को पता है मैंने खुद से बहुत बार प्रैक्टिस करके देखी है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस होगा। अब समझ रहे हो ना मैं क्या कर रहा हूँ, इस नीचे वाली इक्वेशन को क्यों लिख रहा हूँ मैं, सेम टू सेम क्या कर रहा हूँ मैं भाई, एक्स की जगह वाई लिख रहा हूँ, एक्स की जगह हम केवल वाई लिख रहे हैं, जाई और ईटा को चेंज नहीं करना है कि कहीं आप जीटा ईटा के लग जाओ साथ साथ। डेल वाई स्क्वायर इंटू में del z by del eta.
यस, देख लो भाई ध्यान से, जहां जहां ये मेरे पास del two z by del x square की वैल्यू है, वही सेम वैल्यू हमारे पास है t is equal to del two z by del y square की यहां तक है। ओके, अब हमें एक और लिखनी है del two z by del x del y की। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे, ठीक है, इसको हम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे कि अब इसके अंदर क्या करना है कि ये del z by del x का होल स्क्वायर है ना, ये जो del z by del x का होल स्क्वायर है, इसको हम ऐसे लिखेंगे कि del z by del x into में del eta by del x, क्योंकि इसके अंदर एक्स और वाई साथ आ गए, इसका मतलब जाई और ईटा क्या आएंगे भाई, साथ आएंगे। देखो इसका मतलब सॉरी जाई है, जाई को जाई रहने दो भाई, ये कितना आ जाएगा del z by del x और del z by del y। देखो एक्स है, देखो एक्स और वाई साथ हैं, गलती हो गई मेरे से। इसको आर से हम एस कैसे लिखेंगे, ये एक्स स्क्वायर था भाई, क्या मैं एक्स स्क्वायर को ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स इंटू एक्स। अब की बार क्या आ गया एक्स इंटू वाई, यानी जहां जहां एक्स स्क्वायर आप उसकी जगह क्या कर दो एक्स इंटू वाई, तो ऊपर से तो ये सेम रहेगा और इसके अंदर मेरे हिसाब से क्या एक्स वाई है ही नहीं, तो ये चेंज नहीं होगा। प्लस अब इसके अंदर देखो ये जो del xi by del x है, एक बार तो ये एक्स लिखो और एक बार इसके साथ ही वाई लिखो। देखो ध्यान रखना, एक बार तो ये del xi by del x लिखो और ईटा के साथ वाई लिखो, प्लस तुरंत ईटा के साथ, जरूरी नहीं है ईटा के साथ वाई लिखो और जाई के साथ ही एक्स लिखो, और ये 2 को हटा देना भाई क्योंकि ऑलरेडी 2 बन गया। मतलब अपने को क्या करना है, एक्स के साथ वाई लेके आना, तो ये एक्स इंटू एक्स है, तो एक बार तो कर दिया एक्स इंटू वाई, एक बार कर दिया हमने वाई इंटू एक्स। तो आप देख लेना जाई का एक्स के साथ ईटा वाई, ईटा का वाई के साथ जाई का एक्स, यानी एक प्रकार से ऐसे हो गया साइन का कोस, कोस का sine x plus cos x plus cos, अरे साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला नहीं है, sine A plus B into sine A cos B plus cos A sine B, ठीक उसी प्रकार से इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इंटू में ये ऐसा कैसा del two z by del xi del eta, ठीक है, इंटू में del two z by del a del eta, plus इधर आ जाओ, क्या है भाई del eta by del x का होल स्क्वायर, तो इसको क्या लिखेंगे del eta by del x और फिर से del eta by del y, क्योंकि ऊपर तो ईटा ईटा इस जगह और यहाँ एक्स एक्स वाई लिखेंगे। इंटू में क्या आ गया इसके del two z by del eta square, okay, plus अब देखो फिर से क्या आ गया एक्स स्क्वायर आ गया, तो एक्स स्क्वायर को आप क्या लिखोगे एक्स वाई, तो ये कितना आ जाएगा del two xi by डेल मतलब डेल टू एक्स टू की जगह एक्स इंटू एक्स की जगह एक्स इंटू वाई लिखना है, इंटू में del xi by del z by del xi plus, अब यहाँ बताइए एक्स स्क्वायर आएगा तो यहाँ भी मैं क्या लिखूं, एक्स इंटू वाई, तो ये कितना हो जाएगा डेल टू ईटा और ये आ जाएगा del x del y into में del z by del eta into में del z by del eta. यानी अगर आप एक अच्छे से सीख लोगे आर की वैल्यू निकालना तो हम बाकी एस और टी को आराम से, मतलब एक्स की जगह वाई रखोगे टी बन जाएगा, टी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर एक्स स्क्वायर वाले का ध्यान रखना, एक्स इंटू एक्स तो एक्स इंटू वाई, फिर x into x x into y, यहाँ डेल एक्स डेल वाई और यहाँ डेल एक्स डेल वाई, इसका 2 हटा के एक बार तो एक्स वाई और एक बार वाई एक्स कर देना, चाहे तो ऊपर से जाई नीटा नीटा जाई एक्स वाई वाई एक्स, याद रह जाएगा बार बार इसको करोगे तो, ठीक है। तो ये तो हो गया कि इसको देख के हमने डायरेक्ट लिख दिया, बट आप अपनी ईमानदारी के साथ जिस प्रकार हमने आर निकाला है उसी प्रकार आप चेक कीजिए ताकि आपका बेस बहुत बहुत मजबूत हो। Del two z by del x del y को और del two z by del y square को कैसे चेक करोगे भाई? सबसे पहले आप टी निकालोगे, del two z by del y square, कैसे लिखोगे इसको, del by del y del z by del y। तो पहले इस ऑपरेटर को चेंज मत करना, del z by del y की वैल्यू यहां से देख के लिख देना। फिर ऑपरेटर वाई कितना आ जाएगा, ऑपरेटर वाई कितना आ जाएगा, यहां से देखो जेड कॉमन लेके काट दो तो ये आ जाएगा del z by del y और del y del xi plus del eta by del y into del y del eta. देखो डेल वाई का ऑपरेटर कैसे काम करेगा, आप जेड कॉमन लेके काटो, देखो यहाँ से जेड हटा दिया और मैंने यहाँ से जेड हटा दिया, तो पहले इसको लिख लिया del xi by del y into del y del xi plus पहले इसको लिख लिया del eta by del y into del y del eta, ठीक है। तो पहले आप इसको del z by del y को लिखोगे पूरा पूरा जिस प्रकार एक्स का किया है उसी प्रकार, फिर जाके इसको चेंज करके और स्टेप्स हमारे पास ये आएंगी, या फिर आप इसको सिमिलरली लिख के ऐसे लिख सकते हो कि आर से अगर हमारे पास ऐसे आ सकता है तो हम एस और टी को इस प्रकार से निकालेंगे। क्या करेंगे भाई, हम एस और टी को इस प्रकार से निकालेंगे, ठीक है। तो ये हमने देखो टॉपिक हमारे पास पूरा नहीं हुआ है, canonical form चल रही है, हम उलझ गए आज del z by del x, del z by del y, del two z by del x square, del two z by del x del y and del two z by del y square, यानी P Q R S T हमने निकाला है। लेक्चर 1 our plus चल गया है, ज़्यादा ठीक नहीं है और आगे इसको खींच के ले जाना। तो अब मैं जैसे ही नेक्स्ट लेक्चर 2 में आऊँगा, देखो ध्यान से देखो, अब जैसे ही हम आगे नेक्स्ट लेक्चर यूनिट सेकंड के लेक्चर नंबर 2 में आएंगे, तो आपको स्क्रीन के ऊपर लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको इस साइड में अच्छे से लिखे हुए दिख जाएंगे PQRST। उसके बाद ही हम इस टॉपिक को आगे डिस्कस करेंगे। तो हम आते ये बोलूँगा कि देखो स्टूडेंट्स, आपने पिछले लेक्चर में पढ़ के आए हो, यहाँ तक हमें आराम से आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आप एक बार रेस्ट कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए अपने स्तर पे निकालने की। इसको कैसे निकालोगे भाई, डेल वाई डेल एक्स और del z by del y, या फिर डेल वाई डेल वाई और del z by del x। पहले इसकी वैल्यू रखोगे, u into we करोगे, फिर ये ऑपरेटर अप्लाई करके कोशिश करना, ठीक है। तो मैं आपको जब नेक्स्ट लेक्चर में मिलूंगा तो ये आपके पास PQRST already दिख जाएंगे लिखे हुए, ठीक है। उसके बाद हम टॉपिक कैनोनिकल को पूरा करने वाले हैं। तो ये इस टॉपिक्स हमारे पास आज के लिए, वैसे तो एक नॉर्मल सा टॉपिक था, सॉरी नॉर्मल सा लेक्चर था, बेसिक था, बट इसके अंदर आप ऑपरेटर को सीखोगे, जाई ईटा की आप लिख के प्रैक्टिस करोगे तो बिलीव मी आगे वाले लेक्चर में मेरे साथ साथ आप ही चल पड़ोगे, ठीक है। तो अब आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर नंबर 2 में।